Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friends, आज हम इस video में discuss करने वाले हैं governing of reaction turbine. Friends, इससे पहले वाली video में मैंने गवर्नर के बारे में बता दिया है एंड पेल्टन टरबाइन क्या होता है, पेल्टन टरबाइन का नियंत्रण क्या होता है, फिर diagram मैंने सब कुछ बता दिया है डिटेल में। अगर आपने हमारी video नहीं देखी है तो फ्रेंड्स जाकर देख लीजिए, link डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस video को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा telegram channel join नहीं किया है तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, मैं वहाँ पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराती रहती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा diagram है। यहाँ पर देखिए हमारा ये सर्वोमीटर लगा है, सर्वोमीटर कनेक्ट है हमारा पिस्टन से। यहाँ पर ये पिस्टन है, पिस्टन की सहायता से ये पिस्टन जो है रेगुलेटिंग सॉफ्ट से कनेक्ट है। ये यहाँ पर रेगुलेटिंग सॉफ्ट है, ये रेगुलेट करती है। एंड ये जो दो पॉइंट्स दिख रहे हैं, ये जो इस पॉइंट की सहायता से रेगुलेटिंग रॉड कनेक्ट है। ये जो रॉड है, ये रॉड मिलती है हमारी वेंस पर जाकर। ये दो रॉड हैं, रॉड हमारी वेंस पर जाकर कनेक्ट होती हैं यहाँ पर। एंड ये जो बाहरी ये जो आवरण है, इसे बोलते हैं हम रेगुलेटिंग रिंग। ये रेगुलेटिंग रिंग है, ये रोटेट करती है। एंड ये अंदर ये जो anti clockwise and clockwise direction दे रखी है, अगर क्लॉकवाइज है तो ओपन हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज है तो क्लोज। एंड ये बाहरी आवरण, इसे बोलेंगे हम स्क्रॉल केसिंग। यहाँ पर हमारा ये टरबाइन इनलेट है, यहाँ पर हमारा पेनस्टॉक लगा होता है। एंड इसे हम यहाँ पर गवर्नर बोलते हैं, इसे piping. Okay, connect to all pressure, यहाँ पर कोई प्रेशर को कनेक्ट किया जाता है। तो ये तो है हमारा diagram एक। तो चलिए अब हम इसे डिटेल में जान लेते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें जो गाइड वेंस होते हैं, इसमें गाइड वेंस तथा लिंक की सहायता से रेगुलेटिंग रिंग में जोड़ा जाता है। ये जो गाइड वेंस है, इसकी सहायता से हम किस में जोड़ते हैं, रेगुलेटिंग रिंग में जोड़ा जाता है। ओके, मैंने जैसा कि बताया, जो वेंस हैं यहाँ पर, ये छोटे छोटे वेंस में जो रॉड कनेक्ट थी, उसको हम किससे जोड़ रहे हैं, रेगुलेटिंग रिंग से। यह रेगुलेटिंग रिंग को दो लंबे नियंत्रित रॉड द्वारा जोड़ा जाता है। और किसके द्वारा जोड़ा जाता है, रॉड के द्वारा। ओके, नियंत्रित दो लंबे रॉड के द्वारा जोड़ा जाता है, जो एक सर्वोमीटर द्वारा जुड़े होते हैं। और इसमें एक सर्वोमीटर जुड़ा होता है जो सबसे ऊपर लगा है, उसके ऊपर दो निकास द्वार होते हैं। यह सर्वोमीटर ऑयल प्रेशर गवर्नर में लगा रहता है। किस में लगा रहता है ये? ऑयल प्रेशर गवर्नर में लगा रहता है। टरबाइन प्रवेश पर, ये जो टरबाइन है, टरबाइन प्रवेश पर पेनस्टॉक एक प्रेशर रेगुलेटर की हेल्प से जुड़ जाता है। ओके, जुड़ा होता है। तो ये जो टरबाइन है, ये जो पेनस्टॉक है, ये रेगुलेटिंग प्रेशर की सहायता से जुड़ा होता है। ओके, लोड में वृद्धि हो जाती है तो प्रेशर रेगुलेटर टरबाइन प्रवेश को बंद कर देता है। अब जो लोड में वृद्धि हो जाएगी तो ये जो प्रेशर रेगुलेटर है वो किसको बंद कर देगा, ये जो टरबाइन में प्रवेश करना बंद कर देगा। ओके, तथा जल का प्रवाह टेल रेस की तरफ विभाजित हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये है हमारी वर्किंग एंड अब इसके एडवांटेज जान लेते हैं। तो चलिए एडवांटेज जान लेते हैं। Advantage of hydro electric power plant, तो इसके कुछ एडवांटेज हैं, देख लीजिए। फर्स्ट, यह अधिक विश्वसनीय होता है, मतलब ये अधिक हमारे लिए इकोनॉमिकल है, अच्छा सोर्स है। सेकंड है, इसमें प्रचालन लागत कम होती है एंड इसकी लागत भी कम होती है। ईंधन पर व्यय नहीं होता, इसमें ईंधन पर व्यय नहीं होता, इसमें थोड़ा कम ईंधन लगता है। ओके, ईंधन नहीं लगता। ईंधन परिवहन की आवश्यकता नहीं होती, और ईंधन परिवहन की आवश्यकता नहीं होती, जब ईंधन नहीं लगेगा तो परिवहन की आवश्यकता नहीं रहेगी। इसमें कम देखभाल की आवश्यकता होती है। रख रखाव लागत कम होती है, इसमें रख रखाव लागत कम होगी। पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करता है। Hydro power plant की एफिशिएंसी समय के साथ प्रभावित नहीं होती है। इसमें क्या होता है, जो Hydro power plant है उसकी एफिशिएंसी साथ में प्रवाहित नहीं होगी, प्रभावित नहीं होती है। ओके, एंड नंबर नाइन है, इसमें ऊर्जा के नवीनीकरण, नवीनीकरणीय स्रोत का उपयोग होता है। नंबर टेन है, इसमें राख, राख की समस्या नहीं होती है। जब हम इसमें ईंधन उपयोग नहीं करेंगे, जब हम ईंधन उपयोग नहीं करेंगे तो ना तो पर इसमें हमें ईंधन लाने की समस्या होगी और ना ही राख की समस्या होगी। ओके, तो इलेवन है, इसकी लाइफ अधिक होती है। नंबर ट्वेल्व है, इलेक्ट्रिक पावर के उत्पादन के साथ पर शक्ति संयंत्र बांध नियंत्रण तथा सिंचाई के रूप में इस्तेमाल करते हैं। ओके, इसका हम उपयोग सिंचाई के रूप में करते हैं। तो चलिए अब हम जान लेते हैं डिसएडवांटेज। इसके डिसएडवांटेज कुछ हैं। जब हमारे किसी के एडवांटेज होते हैं तो डिसएडवांटेज भी होते हैं उसके। Disadvantage of hydro power plant, first है प्रारंभिक लागत अधिक होती है। सेकंड है यह पावर प्लांट जल की उपलब्धता पर निर्भर करता है। थर्ड है यह पावर प्लांट पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। अब ये जो डिसएडवांटेज है इसके, अब इसके डिसएडवांटेज सबसे बड़ा क्या है हमें, ये जो Hydro power plant है ये हमें पहाड़ी क्षेत्रों में, ओके, ये पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है, हम नॉर्मल क्षेत्रों में इसको स्थापित नहीं कर सकते हैं। और इसकी जो जल की मात्रा पर निर्भर करता है और इसकी प्रारंभिक लागत अधिक होती है। तो फ्रेंड्स ये तो था हमारा टॉपिक। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, take care guys.